हाय दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिए आपको वीडियो कैसी लगी और आगे कैसी वीडियोस देखना चाहते हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, ये बिल्कुल फ्री है। चलिए चलते हैं फटाफट अपनी वीडियो की तरफ।
हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम money plant लगाने वाले हैं, वो भी बॉटल में बिना मिट्टी के, पानी में। मिट्टी में लगाना तो काफ़ी आसान होता है, लेकिन मैं आपको बताऊंगी कि अगर आपका money plant मिट्टी में भी सक्सेसफुली नहीं लग रहा है तो किस तरह से लगाएं उसे मिट्टी में और किस तरह से बॉटल में। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, यहाँ मेरे पास ये money plant की एक ये ब्रांच है। तो जब भी आप कहीं से भी, कहीं ना कहीं से हम money plant चुरा कर ही लाते हैं, ऑब्वियसली बोलते हैं कि चुरा कर लगाना चाहिए तो अच्छा होता है, लेकिन फिर भी आप कहीं से भी money plant की जब भी लाएं ब्रांच तो कोशिश करें कि इस तरह की रूट्स हों थोड़ी। इसमें तो बहुत बढ़िया रूट्स हैं देखिए इस money plant में, लेकिन आप कोशिश करें कि थोड़ी बहुत कम से कम इस तरह की रूट्स तो होनी ही चाहिए। अभी इस money plant से एक ये छोटी सी ब्रांच है, इससे आप कम से कम पाँच से छः कटिंग्स बना सकते हैं, यानी पाँच से छः जगह money plant लगा सकते हैं। बॉटल में money plant लगाने वाले हैं तो सबसे पहले चलिए हम बॉटल देख लेते हैं। कई लोग प्लास्टिक की बॉटल में लगाते हैं, लेकिन मैं प्रीफर करती हूँ, मैं आप लोगों को भी बताऊंगी कि ये कांच की बॉटल में ही आप लोग लगाएं। बढ़िया सुंदर सी मेरे पास ये वाइन की बॉटल है। अगर आपके पास ऐसी सुंदर बॉटल नहीं है तो आप कोई भी कांच की बॉटल ले लीजिए। प्लास्टिक की बॉटल थोड़ी सी दिखने में कम सही लगती है, हल्की होती है। ये देखिए आपको दिखने में ही बहुत अच्छी लग रही हो। इसके साथ ही साथ इसको किसी भी तरह से आप डेकोरेट करके money plant लगा सकते हैं। तो घर पर एक नेचुरल डेकोरेशन आप कर सकते हैं। आर्टिफिशियल फ्लावर रखने से अच्छा है कि आप बॉटल में money plant लगाएं। money plant साथ ही साथ में जैसे कि हम money plant लगाते हैं क्योंकि ये बहुत शुभ होता है और बोलते हैं कि मनी आती है, यानी धन आता है, पैसा आता है घर पे, तो इसे लगाना काफ़ी अच्छा माना जाता है। तो आप आर्टिफिशियल फ्लावर लगाने से अच्छा है कि आप खूब सारी अलग-अलग टाइप के बॉटल्स में, वासेस में इसको भर करके लगाएं। तो चलिए सबसे पहले मैं इस बॉटल में पानी भर लेती हूँ। कई बार आप लोगों ने एक चीज़ और ध्यान दी होगी कि money plant जब आप घर पे बॉटल में लगा तो देते हैं, लेकिन कुछ दिन बाद वो सड़ना शुरू हो जाता है। उसकी वजह होती है बॉटल में पानी, इसके साथ ही साथ टाइम टाइम पर पानी ना चेंज करना। तो आज मैं ये दो चीज़ें आपको बताऊंगी जिससे आपका money plant सड़ेगा नहीं बॉटल में। इसके साथ ही साथ में कितना पानी भरना चाहिए। यहाँ पर देखिए मैंने बॉटल में पानी भर लिया है। ये देखिए आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ तक ही भरा है। आपने कई बार देखा होगा कि लोग पूरा यहाँ गर्दन तक पानी भर देते हैं, इससे money plant जल्दी सड़ जाता है। थोड़ा सा ऊपर उसे खुला भी मिलना चाहिए। हालांकि ये बॉटल काफ़ी लंबी है इसलिए मुझे थोड़ा ऊपर तक भरना पड़ा है, अदरवाइज़ आप इसे इतना दो तिहाई भी भर सकते हैं या तीन चौथाई के जितना भी इसे भर सकते हैं। तो पानी हमारा तैयार है बॉटल में भर करके। अब यहाँ पर मेरे पास जो ब्रांच है money plant की, तो देखिए, अगर आप इसे मिट्टी में लगा रहे हैं तो फिर आपको कुछ भी नहीं करना है, आप ऐसे ही लगा दीजिए। यानी अगर आप इसकी ब्रांचेज कट करना चाहते हैं, इसकी कटिंग्स बनाना चाहते हैं दो से तीन, या फिर आप बस मिट्टी को खोदिए और ऐसे ही रख दीजिए एज इट इज़, यानी कि इसके रूट्स हैं ना जो मिट्टी में आपको दबा देनी है। लेकिन हम यहाँ पानी में लगाने वाले हैं तो क्या करेंगे, एक कैंची लीजिए और ये जो नीचे वाली पत्ती है इसे काट दीजिए, जिससे कि ये जब अंदर जाएगा तो दिक्कत नहीं करे जब हम बॉटल में इसे डालेंगे। अब इसमें तो बहुत अच्छी रूट्स भी हैं तो ये जल्दी से पकड़ लेगा। तो हमारे पास ये काफ़ी लंबी लंबी रूट्स भी हैं, तो ये रूट्स को हम पूरा नहीं काटेंगे, थोड़ा थोड़ा काट देते हैं। ये ऊपर जो भी रूट्स निकली हुई हैं, क्योंकि ये सब तो ऊपर रहने वाला है, बॉटल में लगा रहे हैं, तो इसे मैं अच्छी तरह से काट दे रही हूँ। अब ये नीचे यहाँ से देखिए खूब सारी रूट्स छोटी-छोटी निकल रही हैं, ये सब आ जाएंगी, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए अब इसे लेना है, बस एक फाइनल कट और इसे देंगे। ये देखिए यहाँ से जड़ है, जो गांठ होती है यहीं से जड़ें निकलती हैं, यहाँ से हम इसे काट देंगे इतना। देखिए पूरी ये डंडी नहीं डालेंगे इसमें, ये सड़ने का कारण बनती है। कुछ इस तरह की कटिंग आपको करनी है। और आहिस्ता पहले हम रूट को डालेंगे इसमें और आराम से इस तरह डाल देंगे। देखिए कुछ इस तरह से आपको डाल देना है। ये अभी देखने में बहुत सुंदर लग रहा होगा। अब money plant तो हमारा लग गया है। अब मेन बात करते हैं इसकी देखभाल कैसे करनी है। सबसे पहले तो इसे आप इंडोर भी रख सकते हैं और आउटडोर भी रख सकते हैं। इसका पानी आपको पाँच दिन में, शुरुआत में अभी इसे पाँच दिन, पाँच पाँच दिन में इसका पानी आप बदलते रहिए। कुछ दिन बाद यानी महीने दो महीने बाद या डेढ़ महीने बाद इसका जो पानी है वो आप दस दस दिन बाद या हो जाए तो पंद्रह दिन में भी आप इसे, इसका पानी आराम से बदल सकते हैं। इस तरह से money plant सड़ेगा नहीं। इसके साथ ही साथ इसको फ्रेश पानी जब मिलता रहेगा तो इसकी ग्रोथ भी बहुत बढ़िया होगी। आप इसे कमरे के अंदर भी रख सकते हैं, लेकिन अगर कमरे के अंदर रख रहे हैं तो मैं सजेस्ट कर, करूँगी आपको, अ, मेरी एडवाइस यही रहेगी कि आप इसे खिड़की के पास में रखें जहाँ से थोड़ा उजाला आता हो। इसे इतनी ज़्यादा धूप तो वैसे तो इसे बाहर लगाना है तो धूप में भी लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप अंदर रख रहे हैं तो अंदर कमरे के तो धूप आती नहीं है, तो आप इसे अपनी विंडो के पास में रखें, यानी खिड़की के पास में जहाँ उजाला आता है वहाँ ये बहुत बढ़िया ग्रोथ करता है और इसे धूप बहुत पसंद भी होती है। इस वजह से जब आप इसे रखेंगे अपनी खिड़की के पास में तो आप देखेंगे कि ये सन की तरफ को ही ग्रोथ करेगा, यानी जहाँ से रोशनी आएगी सूरज की, ये उधर की साइड को ही ग्रोथ करने लगता है। तो इसके साथ ही साथ में इसे लगाना, कई बार इसे लोग बोलते हैं कि अगर इसके सही तरीके से इसे ना रखा जाए, सही गलत जगह पे रख दिया जाए, यानी गलत डायरेक्शन में रख दिया जाए, तो पैसा आने की बजाय जाने भी लगता है, यानी कि इसका फ़ायदा से ज़्यादा इसका नुकसान होने लगता है। तो इसे आपको अपने घर के साउथ ईस्ट यानी दक्षिण पूर्व दिशा में रखना होता है। वहाँ पर रखने से अगर आप ज़मीन में भी लगा रहे हैं तो आप इसे दक्षिण पूर्व कोने में ही लगाएं, यानी कि साउथ ईस्ट कॉर्नर में या डायरेक्शन में। इस तरह से आपका जो money plant का ये जो आज का वीडियो था एकदम सक्सेसफुल, आप इस तरह से लगाइएगा, ज़रूर आपका money plant बहुत बढ़िया तरीके से ग्रो करेगा। अगर फिर भी आप इसे खाद की बात मैं आपको लास्ट में बता देती हूँ, एक सजेशन है, मैं यहाँ पर आपको दिखा तो नहीं रही हूँ, वैसे इसे खाद की ज़रूरत नहीं होती है। अगर आप पानी बदलते रहेंगे एक हफ्ते में तो ये बहुत बढ़िया तरीके से ग्रो करता रहता है। लेकिन फिर भी आप इसमें डीएपी डाल सकते हैं। डीएपी जो खाद आती है, ग्रेन्यूल्स होते हैं यानी दाने होते हैं, उसके आप चार से छः दाने डाल सकते हैं पानी में और वो काफ़ी टाइम बाद घुलते हैं। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि पानी तभी आप जल्दी से चेंज ना करें जब आप खाद का इस्तेमाल करें तो। तो देखिए आप भी money plant लगाइए। और इसी तरह से मैंने अपने घर में और भी money plant लगा के रखा हुआ है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये एक दूसरा money plant है, इसे मैंने लगाया था घर पे, अभी कुछ दिन पहले ही लगाया था। तो देखिए इसमें कितनी बढ़िया रूट्स आई हैं, ये आपको दिख रही होंगी, एकदम फ्रेश रूट्स हैं वाइट कलर की। और इसमें छोटी छोटी अभी ये देखिए एकदम ताज़ी ताज़ी पत्तियाँ भी कोमल कोमल निकल रही हैं। तो आई होप आज की वीडियो आपको ये पसंद आई होगी। तो money plant इस तरह से आप ज़रूर लगाइएगा और इस वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह की आसान और अच्छी सी वीडियोज़ के लिए।